तो welcome to the video guys. आज का ये टॉपिक जो है वो मुझे इनफैक्ट कल ही क्वेश्चन आया था and I thought why not do this, because मैं टच में हूँ कुछ लोगों के जो कि नेटवर्किंग साइड पे हैं या हायरिंग डिसीजंस में इन्वॉल्व होते हैं। तो मैंने दो मेरे दोस्तों को बात किया, उनसे बात की कि यार C C N A versus network plus आप यहाँ पे बताएं। तो कपल ऑफ थिंग्स इसमें जो हमको यहाँ पे ध्यान देना है, यूट्यूब पे बहुत सारे जो क्रिएटर्स हैं वो बाहर के क्रिएटर्स हैं, तो वो भी हमारे इस डिसीजन को अफेक्ट कर सकता है, because India की जो अपॉर्चुनिटीज़ होंगी वो बाहर के अपॉर्चुनिटीज़ के कंपैरिजन में अलग होंगी, because networking jobs usually are going to be like in office jobs. बहुत uh, कम केसेस में ऐसा होता है कि आप प्योर नेटवर्किंग साइड पे हैं एंड आप फिजिकली वहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, because networks configure करने आपको वहाँ होना पड़ता है सिस्टम पे, लोकल नेटवर्क में यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ता है। इवन दो आपके पास ऑप्शंस होते हैं कि आप वीपीएन के थ्रू वगैरह कनेक्ट कर ले, but that still does not play well. So ये भी एक पॉइंट है जो हमारा डिसीजन यहाँ पे अफेक्ट कर सकता है कि CCNA देखना चाहिए या नेटवर्क प्लस देखना चाहिए। तो मैं पहले आंसर बता देता हूँ, अगर आप बिल्कुल डायरेक्ट आंसर में इंटरेस्टेड हैं। The answer is CCNA is going to be probably 10 to 15 to maybe even 20 times better than Network Plus या कोई भी जनरल यहाँ पे नेटवर्किंग का सर्टिफिकेशन। सो जनरल नेटवर्किंग के सर्टिफिकेशंस में हमारा थिंकिंग क्या होता है कि मैं एक जनरल सर्टिफिकेशन कर लेता हूँ, एंड जनरल का मतलब जो कि एक स्पेसिफिक कंपनी के प्रोडक्ट्स पे डिपेंडेंट नहीं है। मैंने लास्ट वीडियो में ये चीज़ आपके साथ मेंशन की थी, right? And that tends to be a little bit better, right? But वो तब बेटर है जब आप उसको, आप वो फील्ड में ऑलरेडी हैं या फिर आपके पास एक्सपोजर का चांस है, राइट? सो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं नेटवर्क प्लस करता हूँ एंड मैं डायरेक्टली, मेरे पास एक्सपोजर का चांस है एंड मैं जो भी CCNA की नेटवर्क एडमिन की जो बेसिक पोजिशन है उसमें इन्वॉल्व होने वाला था एंड मैं इन्वॉल्व हो पाता हूँ, तो मुझे जो थियोरेटिकल नॉलेज मिला, because देखिए जो जनरल सर्टिफिकेशंस होनी है ना, जैसे कि नेटवर्क प्लस है, वो एक स्पेसिफिक मशीन के हिसाब से या एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ नेटवर्क के हिसाब से या एक specific vendor basically in this case कि पूरा जो hardware as well as software है उसका एक ही कंपनी है या एक अलग अलग जो whatever the companies that people use, अब वो कंपनी के स्पेसिफिक सिस्टम्स कैसे बिहेव करते हैं वो नहीं सिखाएगा आपको, वो आपको एक जनरल आइडिया दे देगा, उसको अप्लाई कैसे करना है ये आपको खुद फिगर आउट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ जाती है जब आप नए किसी फील्ड में एंटर कर रहे हैं, स्पेशली नेटवर्किंग में जब आप एंटर कर रहे हैं और आपने एक जनरल सर्टिफिकेशन कर लिया, तो आपको हैंड्स ऑन प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं मिली अप्लाई करने के पहले, मतलब जॉब में अप्लाई करने के पहले या इंटर्नशिप में अप्लाई करने के पहले। तो that is where our certification like CCNA really really helps, because वहाँ पे लैब्स एंड ये सारी चीज़ें बहुत आसानी से मिल जाती हैं, एंड because वो एक बहुत ही स्पेसिफिक सर्टिफिकेशन है कि सिस्को वाले जो जो सिस्टम्स हैं उन पे हम काम कर सकते हैं। Cisco by the way world का लार्जेस्ट होगा, if not या लार्जेस्ट टू में आता होगा, if not the largest right now when it comes to networking devices, hardware as well as software. तो इट इज़ फाइन. मतलब सिस्को में इनफैक्ट अगर जॉब अपॉर्चुनिटीज भी आप देखें तो मैं एक सेकंड में वापस पिछले पॉइंट पे आता हूँ, जॉब अपॉर्चुनिटीज वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। जॉब अपॉर्चुनिटीज भी अगर आप देखें ना तो CCNA में 10-15 गुना ज़्यादा है, एंड अगर आप इंडिया में लिंक्डइन में और इंडीड वगैरह में जाएंगे एंड जॉब अपॉर्चुनिटीज देखेंगे तो नेटवर्क प्लस की job opportunities are almost not existent.
Yes, that is right, almost non existent job opportunities हैं इंडिया में network plus related, but CCNA की जॉब अपॉर्चुनिटीज भरी पड़ी हैं। तो आप अगर फील्ड एंटर करना चाह रहे हैं तो automatically CCNA will become your number one choice. And by the way, certification सस्ता है कंपेयर टू कॉम्पटिया का network plus, but with CCNA आपको थोड़ा हैंड्स ऑन यहाँ पे ज़्यादा मिल जाएगा एंड आप इंडस्ट्री एंटर कर सकते हैं, स्पेशली अगर आप जॉब पिवट करने की कोशिश करें। अगर आपको बेसिक सिर्फ नेटवर्किंग का नॉलेज चाहिए, CCNA तो वैल्यूएबल है ही है, बट एट दैट पॉइंट अगर आप उसको एज अ करियर नहीं कंटिन्यू करना चाह रहे या फील्ड में नहीं एंटर करना चाह रहे, बट जस्ट अपना नॉलेज इंप्रूव करना चाहते हैं, लेट्स से आप साइबर सेक वाले की पढ़ाई कर रहे हैं, आप ऐसी कोई पढ़ाई कर रहे हैं and you want like a general knowledge of networks, right, subnetting से लेके जो भी है बेसिक चीज़ें हैं, बिकॉज आप अगर साइबर सेक पढ़ रहे हैं तो आपको टीसीपी डंप से लेके बहुत सारे नेटवर्क्स का बेसिक्स आना चाहिए and you will need to know how things work, you will need to know how to trace things. अब TCP dump is a great example of this. तो आपको जो पैकेट्स वगैरह है, पैकेट स्निफिंग अगर करनी है तो उसके लिए आपको नेटवर्क का बेसिक आइडिया होना चाहिए। वो सारी चीज़ें अगर आप समझना चाहते हैं कि नेटवर्क्स होता क्या है, then maybe network plus make sense. And अगर आपको बिल्कुल ही कंप्यूटर्स का नॉलेज नहीं है then A plus make sense, but उसमें आपको सर्टिफिकेशन करने की जरूरत नहीं है। वो ये चीज़ मैंने लास्ट वीडियो में बोली थी, आप यूडमी वगैरह पे या यूट्यूब यूट्यूब पे एक्चुअली पढ़ सकते हैं। बहुत सारे अलग अलग जो वेबसाइट्स हैं या चैनल्स हैं available. I think free code camp के भी ऐसे वीडियोस होंगे जो आपको नेटवर्क प्लस वगैरह वाला या कंप्यूटर नेटवर्क्स के ऊपर कुछ कुछ ना कुछ किसी तरीके का कोर्स दे देंगे। But go for CCNA. Ideally CCNA आपके लिए बेटर अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल करके देगा, CCNA आपको मोर हैंड्स ऑन देगा, CCNA से आपको प्रेफरेंस थोड़ी सी ज़्यादा मिलेगी। बट एक चीज़ और है, बिकॉज CCNA में इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो CCNA अकेला might not be enough to get you a very good job, right. And क्योंकि नेटवर्क एडमिन है आजकल, इतने एकदम हाई लेवल पोजीशन नहीं है ये। So there is another certification जो मैंने बहुत पहले जब मैं एक्चुअली नेटवर्किंग में काम करा था, इंटर्नशिप किया था मैंने, एंड एट दैट टाइम मैं काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड था इस सारी चीज़ों में, and of course that shows in my engineering के नंबर्स, क्योंकि कंप्यूटर नेटवर्क्स मेरे इलेक्ट्रॉनिक्स की पूरी इंजीनियरिंग में एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें शायद मेरे हाईएस्ट आए हैं। एंड द पॉइंट इज़, उस टाइम पे मैंने देखा था कि CCNA उस टाइम पे भी पॉपुलर था, आज भी पॉपुलर है। मैं बचपन से कंप्यूटर की दुकानों पे जाके बैठ के क्या क्या बना रहे हो, कैसे बना रहे हो, बात बात करता है, बहुत अच्छी जान पहचान होती थी। तो वो तब से मैं देखता आ रहा हूँ कि CCNA, CCNP चलता आ रहा है। CCNA के एक लेवल ऊपर आप CCNP एक्सप्लोर कर सकते हो, बट आइडियली CCNA पहले आएगा, उसके बाद Cisco certified network professional is going to be the next level up from the network administrator. वहां पे आपके लिए थोड़ा सा better higher level opportunities open हो जाती हैं। अब क्या अकेला नेटवर्किंग का रोल या अकेली CCNA certification आपको एक दो तीन चार लाख रुपए की नौकरी दे सकता है? The answer is going to be probably no, but ये आपको स्टार्ट जरूर दे सकता है। पच्चीस तीस हज़ार की अगर आप सैलरी जस्ट बेसिक इस सर्टिफिकेशन की बात की जाए, पच्चीस तीस हज़ार की नौकरी आप यहाँ पे एक्सप्लोर कर सकते हैं। I do think so, but it will be a good start to get into the ecosystem. Specially let's say अगर आप साइबर सिक्योरिटी साइड भी जाना चाहते हैं ना, तो आपने CCNA से फील्ड में तो एंट्री ले ली कम से कम, वहां से आप साइबर सिक्योरिटी वाली साइड पर थोड़ा बहुत पोर्ट कर सकते हैं, because what you can do when you are network admin, you can help with the cyber security वाला साइड, पॉलिसीज वगैरह लगानी है, जो भी चीज़ें करनी है आप उसमें थोड़ा बहुत हेल्प कर पाएंगे, and that will definitely definitely be a big plus जब आप, जब भी आप ट्रांजिशन करते हैं। तो that is also one option, one way. थोड़ा लंबा रास्ता है but it is still a रास्ता। But all in all summary में CCNA is going to be 10, 15, maybe even 20 times better than your Network Plus. तो अगर आप सर्टिफिकेशन लेने में इंटरेस्टेड है एंड उसको करियर की तरह परसू करने में इंटरेस्टेड है, go with CCNA and not Network Plus. अगर आप सिर्फ और सिर्फ नॉलेज में इंटरेस्टेड है कि यार नेटवर्क्स कैसे काम करते हैं, मेरे को एक जनरल आइडिया चाहिए, देन नेटवर्क प्लस का कोई कोर्स या कोई यूट्यूब पे कोर्स आप ग्रहण करें and that's all and you will know a lot. अब उसका अप्लाई कैसे करना है वो आपको देखना पड़ेगा। तो अगर आपके पास एप्लीकेशंस वगैरह के अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल होते हैं, fine, then it's fine, then it's fine, but आपको प्रैक्टिकल नॉलेज थोड़ी कम मिलती है नेटवर्क प्लस में। सो दैट्स इट फॉर आज का वीडियो। होप इसमें कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट या कुछ क्लैरिटी आपको मिली है, और जो भी आपके क्वेश्चंस हैं नीचे आप उन्हें कमेंट्स में छोड़ सकते हैं guys. As always like button दबाना मत भूलें। This is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।